Hello fans, welcome to manhwa prime. यह है Doomsday hunter का एक और नया episode. Now let's begin. Episode की में देखते हैं शेन और लाओ के बीच में एक प्रैक्टिस फाइट होने वाली है। वो दोनों एक दूसरे को घूर रहे हैं। ये देखकर सिया कहती है, सीनियर ब्रदर ये दोनों फाइट शुरू क्यों नहीं कर रहे? जेंगटियन कहता है, ये दोनों की दोनों स्ट्रेटजी बना रहे हैं, जैसी स्ट्रेटजी बन जाएगी दोनों फाइट शुरू कर देंगे। तभी लाओ शेन से कहता है, शेन तुम मेरे से यंगर हो और तुम मेरे जूनियर डिसिपल भी हो, इसलिए मैं तुम्हें पहले मौका देता हूँ, तुम मुझ पर पहले अटैक करो। ये सुनकर शेन सोचने लगता है, ये केवल एक प्रैक्टिस फाइट है, मुझे इसको ज़्यादा सीरियसली लेने की जरूरत नहीं है। फिर शेन लाओ से कहता है, सेकंड ब्रदर खुद को संभालो। यही कहते हुए शेन बिजली की रफ्तार से भागता है और बहुत तेज स्पीड में लाओ के पास आकर उसके ऊपर अपनी तलवार से अटैक करता है। लाओ बड़ी आसानी से शेन को देख लेता है और शेन की तलवार को अपनी तलवार से रोक देता है और उसे कहता है, अच्छी कोशिश थी। इसके बाद में लाओ अपना अटैक करता है, वो जोर से हवा में उछलता है, इतनी तेज स्पीड से उछलता है कि शेन को दिखाई भी नहीं देता। ये देखकर सिया कहती है, सेकंड ब्रदर काफी ज़्यादा तेज है, उनकी जंप काफी ज़्यादा ऊंचाई तक गई है। शेन कहता है, लेकिन ऊंचा कूदने का क्या फायदा, हम तो यहाँ पर फाइट कर रहे थे। इसके बाद में शेन लाओ के नीचे आने का इंतजार कर रहा होता है। जेंगटियान शेन से कहता है, शेन तुम इस फाइट के अंदर अपनी अर्थ स्वॉर्ड का यूज़ करो, इस स्किल का यूज़ करने से तुम्हारे स्वॉर्ड का वजन तीस हज़ार किलो के लगभग हो जाएगा। इसके बाद में जो तुम अटैक करोगे तो तुम्हारे अटैक का फोर्स भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा। काश ये सब कुछ मैं लाओ को ही बता पाता, लेकिन लाओ को ये सब बताने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि लाओ ने जो भी अपना लेवल किया है वो सब के सब केवल स्पिरिचुअल हर्ब्स को खा के किया है। उसने cultivation के अंदर ज़्यादा टाइम दिया ही नहीं और ना ही प्रैक्टिस के अंदर ज़्यादा टाइम दिया है। इस तरह से हर्ब्स खा खा के उसे जितना लेवल बढ़ा सकता था उतना लेवल उसने बढ़ा लिया है। शेन कहता है, क्या सच में उन्होंने अपना लेवल केवल इस तरह से बढ़ाया है? इस तरह से देखा जाए जब वो कहते हैं कि वो बिल्डिंग फाउंडेशन स्टेज पर है, तब वो बिल्कुल गलत ही कहते हैं, क्योंकि असल में उनका लेवल इतना है ही नहीं, क्योंकि लेवल के साथ में एक कल्टीवेटर की स्ट्रेंथ ही मायने रखती है जो कि उनकी काफ़ी ज़्यादा कम है। कोई उन्हें बताओ, अगर वो सिक्स क्लासिकल आर्ट सीखने से अच्छा अपना पूरा टाइम cultivation के अंदर लगाते तो उनका लेवल काफ़ी ज़्यादा अच्छा हो सकता था। जिंगटियन कहता है, हाँ मुझे पता है, मैंने कई बार उसे कहने की कोशिश की, कई बार उसे मनाया भी, लेकिन वो कभी माना ही नहीं। अब मैं तुम्हें भी मना रहा हूँ, तुम अपना पूरा ध्यान अपनी अर्थ स्वॉर्ड के ऊपर लगाओ जो कि काफ़ी ज़्यादा ताकतवर है। तुम कोशिश करो अपनी स्पिरिचुअल पावर को यूज़ करके इस अर्थ स्वॉर्ड के साथ में तुम कम्युनिकेट कर सको। उसके बाद में तुम्हारी पावर काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगी। तब तुम न केवल अपनी स्वॉर्ड को यूज़ कर पाओगे बल्कि अपनी स्वॉर्ड को फील भी कर पाओगे। शेन इसके लिए हमेशा ला देता है और फिर सोचने लगता है, मुझे याद है मेरी पिछली लाइफ के अंदर मैं स्वॉर्ड टेक्निक सीखने के लिए कुछ ज़्यादा ही ऑब्सेस्ड हो गया था। मैंने अपनी लाइफ के छः सात साल केवल इन स्वॉर्ड टेक्निक को सीखने के लिए बिता दिए थे, लेकिन जब असल में इन स्वॉर्ड्स की टेक्निक की सीखने की जरूरत थी तब मुझे पता चला इनकी जरूरत उतनी ज़्यादा नहीं है। मेरे एक मास्टर था जिसका नाम था मास्टर ऑफ सोरो। उन्होंने फाइट के अंदर कभी भी किसी स्वॉर्ड का यूज़ नहीं किया, वो हमेशा एक स्पेल का यूज़ करते थे वो बात अलग है, उनके और मॉन्स्टर्स ने बहुत बार अटैक किया, लेकिन जब वो अटैक करते थे तब एक ही अटैक के अंदर हर एक मॉन्स्टर मारा जाता था। उनके अटैकिंग स्पेल्स काफ़ी शानदार होते थे और वहीं दूसरी तरफ मैं, मेरे केवल स्वॉर्ड स्किल्स आती थी। इसी वजह से मेरे लिए उन डीमंस के साथ फाइट करना थोड़ा सा मुश्किल पड़ता था। और तभी मुझे समझ में आया, इस स्वॉर्ड टेक्निक सीखना ही सब कुछ नहीं है, इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती है जो कि हमें करनी होती है। जिस दिन मुझे समझ में आया उस दिन के बाद से ही मैंने काफ़ी सारी नई नई स्किल्स सीखना शुरू किया और फिर धीरे धीरे काफ़ी सारी नई नई टेक्निक्स को भी सीखा। इसके बाद में शेन अपनी ट्रेनिंग शुरू कर देता है। वो अपनी तलवार चौकी चला चला के अपनी प्रैक्टिस शुरू करता है। जेंगटियन शेन से कहता है, शेन बहुत अच्छे, इसी तरह से प्रैक्टिस करते रहो। तुम इसको इस तरह सोचो जिस तरह से लियो अपना पूरा ध्यान अपने सिक्स क्लासिकल आर्ट को सीखने में लगाता है, वैसे ही तुम्हें अपना पूरा ध्यान अपने स्वॉर्ड को सीखने में लगाना है। जेंगटियन ये कह रहा होता है, तभी लियो ज़मीन पर गिरता है और कहता है, नहीं ये सही नहीं है, हमारे बीच में फाइट चल रही थी तो क्या हुआ, मैं कुछ सेकंड्स के लिए बाहर चला गया, लेकिन ये फाइट अभी तक ख़त्म नहीं हुई है, ये फाइट कंटिन्यू होगी और फिर ख़त्म भी होगी, और इस बार पहले अटैक मैं करूँगा। ये कहते हुए लाओ जोर से चलता है और शेन के ऊपर अपनी तलवार से अटैक कर देता है। शेन अपनी तलवार को यूज करके लाओ के उस अटैक को ब्लॉक करता है। इस टाइम पर लाओ के हाथ में जो तलवार होती है उसके ऊपर लाओ की पकड़ ठीक तरह से नहीं होती। शेन जैसे ही उस अटैक को ब्लॉक करता है, लाओ के हाथ में से उसकी तलवार छूट जाती है और उछल के दूर हो जाती है और लाओ भी जमीन पर गिर जाता है। फिर शेन लियू से कहता है, सेकंड ब्रदर क्या आप ठीक है? आपने काफ़ी अच्छा किया, आपको निराश होने की जरूरत नहीं है। जिसमें लियू उठता है और कहता है, नहीं नहीं मैं बिल्कुल भी निराश नहीं हूँ। ये कहते हुए लियू हंसने लगता है। जेंगटियन लियू से पूछता है, लियू क्या हुआ, तुम इस तरह से हंस क्यों रहे हो? लियू कहता है, मैं इसलिए हंस रहा हूँ क्योंकि सब कुछ बिल्कुल बराबर से हो गया है। हमारे मास्टर के मेनली चार डिसिपल्स है जो कि अभी यहाँ पर है। एक हो आप जो कि एक बतख है, एक है सिया जो कि एक बच्ची है, और बाकी बचे मैं और शेन जो कि नॉर्मल है। इस तरह से हम चारों डिसिपल्स एक दूसरे को पूरा करते हैं और यहाँ की रेपुटेशन को मेंटेन करते हैं। शेन एक बहुत शानदार स्वॉर्डमैन है, उसकी वजह से हमारे सेट का नाम पूरी तरह से मेंटेन रहेगा। शेन के जरिए सभी लोग हमें भी जानेंगे। जेंगटियन कहता है, तो ऐसी बात है, इसी वजह से तुम हंस रहे थे। लाओ कहता है, सीनियर ब्रदर क्या आपके पास में स्वॉर्डमैनशिप जाडे स्लिप है जो कि जो मेरे पास थी वो मेरे पास से खो गई है, आपके पास में एक्स्ट्रा हो तो वो मुझे दे दो। जेंगटियन कहता है, तुम जाडे स्लिप को क्या करोगे? लाओ कहता है, cultivation करूंगा। लाओ जैसे ही कहता है जेंगटियन मान जाता है। वो एक स्क्रोल लाओ को पकड़ा देता है और उसे कहता है, ये एक बहुत कीमती जाडे स्लिप है, मैं तुम्हें फिर से दे रहा हूँ, इस बार ये खोने मत देना। वैसे मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आ रही, तुम अचानक से cultivation करने के बारे में कैसे सोच रहे हो? ऐसा आज से पहले तो कभी नहीं हुआ, तुमने कभी भी खुद से cultivation करने के बारे में नहीं सोचा। लियू कहता है, मैं अपनी गलती को सुधार रहा हूँ, आज मुझे एहसास हो रहा है मेरी पावर कितनी ज़्यादा कम है, शेन से मैं हार गया।
ऐसा मैं दोबारा नहीं होने दे सकता हूँ। मुझे अब ताकतवर बनना होगा, जिसका एक ही रास्ता है, cultivation. मैं नहीं चाहता लोग मुझे मेरे मास्टर का सबसे बेकार डिसिपल कहें। किसी सिचुएशन में ऐसा भी हो सकता है लोग मेरे मास्टर को ये कहें कि उन्होंने एक बेकार से लड़के को अपने पास में एक डिसिपल रख रखा है। इसी वजह से मुझे ताकतवर तो बनना ही होगा ताकि मैं सबका मुंह बंद कर सकूं, कोई भी मेरे मास्टर को या मुझे कुछ भी गलत ना कह सके। मैं अपने अपने घर जा रहा हूँ, मैं अपना cultivation अपने घर के अंदर ही करूँगा। मैं नहीं चाहता कोई भी मुझे आके परेशान करे। शेन कहता है, सेकंड ब्रदर जैसा तुम चाहो। सिया भी ये सुनकर बहुत खुश होती है। यंगटन कहता है, लाओ बहुत अच्छे, अच्छे से cultivation करना, तुम बड़े हो रहे हो। इसके बाद में सिया शेन से कहती है, थर्ड ब्रदर सेकंड ब्रदर तो जा चुके हैं, आपको उनसे फाइट करनी थी, अब आप मुझसे फाइट करो। क्या आप प्लीज़ मेरी ट्रेनिंग के अंदर थोड़ी सी मेरी मदद कर सकते हो? शेन कहता है, बिल्कुल, तुम्हारी मदद के लिए तो मैं हमेशा रेडी हूँ। जिसमें सिया खुश रहती है और कहती है, चलो फिर ठीक है, फाइट शुरू करते हैं। फिर शेन और सिया आमने सामने खड़े हो जाते हैं। सिया कहती है, मैं केवल क्यू रिप्लेसमेंट के सिक्स लेवल पर हूँ, मेरा लेवल आपसे काफ़ी ज़्यादा कम है, प्लीज़ अगर अटैक करने की बारी आए तो मुझ पर थोड़ा आराम से अटैक करना। शेन कहता है, तुम इसकी बिल्कुल चिंता मत करो, मैं पूरा ध्यान से अटैक करूँगा और पूरी कोशिश करूँगा आज जो तुम ट्रेनिंग करो वो तुम्हारे बहुत काम आए। सिया कहती है, तो फिर ठीक है, मैं पहले अटैक करती हूँ। ये कहते हुए सिया अपने हाथों के अंदर कोई एनर्जी बॉल बनाने लगती है। कुछ ही सेकंड्स में वो एनर्जी बॉल आधी बन जाती है, लेकिन आधी बनते ही अपने आप ही वो बॉल गायब हो जाती है। सिया हंसते हुए कहती है, थोड़ी सी गड़बड़ हो गई, मेरा फोकस अपनी जगह से हिल गया, इसी वजह से शेडो बॉल पूरी तरह से बन नहीं पाई। शेन कहता है, कोई बात नहीं, एक बार फिर से कोशिश करो, इस बार अपने अटैक के जेस्चर के ऊपर थोड़ा ज़्यादा फोकस करना। सिया बिल्कुल वैसे ही करती है, वो वापस से उस डार्क एनर्जी बॉल को बनाने की कोशिश करती है। सिया जब इस डार्क एनर्जी बॉल को बनाने के लिए इतनी ज़्यादा फोकस कर रही होती है तब उसकी बॉडी बहुत ज़्यादा डरावनी लगने लगती है। और यहीं पर इस सीरीज़ का ये एपिसोड खत्म होता है। Now thank you for.